Hello student, alpha institute के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम आपको class 12 कक्षा 12 के चैप्टर नंबर 4 मैथ्स के चैप्टर नंबर 4 सारणिक के सारणिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देने वाले हैं, जो इस वर्ष 2021 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। स्टूडेंट, यहाँ पे आपको 10 क्वेश्चन देंगे। इससे पहले आपको सारणिक का 10 क्वेश्चन दे चुके हैं, आप उसे भी देख लीजिएगा। अगर आप ये सारणिक चैप्टर पढ़ रहे हैं तो इन क्वेश्चंस को विशेष ध्यान दीजिएगा, बार-बार लगा के जाइएगा, क्योंकि क्वेश्चन तो यहीं से पूछेगा 2021 के लिए। स्टूडेंट, साथ में अन्य चैप्टर के भी आपके फिजिक्स और chemistry, math, bio, Hindi, English सबका क्वेश्चन यहाँ पर अपलोड्स है। काफ़ी अच्छे तरीके से सभी को आप देख सकते हैं और सभी क्वेश्चंस का सोल्यूशन भी अपलोड है। इस वर्ष अगर आपको 2021 में एग्जाम देना है तो सभी वीडियोज को देखकर एग्जाम में जाइएगा, जहां पर आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे उन क्वेश्चन का सोल्यूशन भी दिया जाएगा। साथ में आप सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करके जाइएगा, क्योंकि इस वर्ष आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन पूछने वाले हैं। क्वेश्चंस को लगातार पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ साथ में बेल आइकन दबा दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आज का, क्या है? सारणिकों का प्रयोग करते हुए पॉइंट दिया है ए और बी। ए का क्या है आपका कोऑर्डिनेट क्या है वन कामा थ्री और बी का कोऑर्डिनेट क्या है जीरो कामा जीरो को जोड़ने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करना है। इन दोनों पॉइंट को जोड़ने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करना, वो भी सारणिक का प्रयोग करते हुए। इस क्वेश्चन को सोल्यूशन में मैं काफ़ी अच्छे तरीके से आपको बताया हूँ किस तरह से रेखा का समीकरण ज्ञात किया जाता है। साथ साथ में आपको क्या करना है, पॉइंट ए पॉइंट बी और साथ में एक पॉइंट अन्य पॉइंट है डी के कामा जीरो, इन पॉइंट से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर 3 है तो के का वैल्यू ज्ञात करना है। किसका वैल्यू ज्ञात करना है? के का वैल्यू ज्ञात करना है। कितना आएगा आंसर के का वैल्यू? प्लस माइनस टू। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके जाइएगा। अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो आप प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ पर आपको मैं इस क्वेश्चन का बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से आपको समझाऊँ, आप देख लीजिएगा। तब पर भी नहीं समझ में आए क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लीजिएगा, व्हाट्सएप कर दीजिएगा। व्हाट्सएप नंबर नीचे दिया गया है, आपको व्हाट्सएप करेंगे तो तुरंत आपको सोल्यूशन भेज दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बी ट्वेल्थ है। क्या क्वेश्चन है? दर्शाइए कि किसी बिंदु, आपका तीन बिंदु दिया है, ए दिया है और ये बिंदु बी है और बिंदु सी दिया है, इस यह संरेख है। भाई साहब यहाँ पे संरेख आपको प्रूव करना है। तो स्टूडेंट संरेख में क्या करते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो करते हैं। आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल वाला फार्मूला लगाइएगा और उसे जीरो कर दीजिएगा, आपका ये ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा और ये 2021 के लिए महत्वपूर्ण है।
देखिए स्टूडेंट, आपको एक बात बता दूं, देखिए आप में और जो लड़के 90% लाते हैं उसमें थोड़ी सी डिफरेंस होता है। आपको मैं हर वीडियो में बताता हूं इस बात को। देखिए जो 90% लाते हैं वो क्या होते हैं, वो अच्छे कोचिंग्स के डायरेक्शन में होते हैं, अच्छे टीचर्स को मिलते हैं। वे पूरी किताब को पढ़ने के बजाय एक ही सवाल जो महत्वपूर्ण सवाल है उसे बार-बार पढ़ने पर ध्यान देते हैं, जिससे उनकी पूरी की पूरी किताब अक्षरशः कंठस्थ हो जाती है और अच्छे तरह से लिख देते हैं। एग्जामिनर जो है उस पर अच्छे नंबर देते हैं। आप लोग क्या करते हैं, पूरी किताब पढ़ने लगते हैं, उससे आपकी समस्या क्या होती है? समस्या ये होती है कि आप रिवीजन अच्छे से नहीं कर पाते हो। इसी को देखते हुए हम आपको बहुत ही समय से आपको क्वेश्चन दिया जा चुका है। आप किताब अगर पढ़ रहे हैं तो इन सभी क्वेश्चंस को विशेष ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आपको मालूम है यूपी बोर्ड में हर वर्ष लड़के बदलते हैं लेकिन पेपर नहीं बदलता है। सिलेबस वही रहता है, क्वेश्चन वही होता है, लेकिन हर वर्ष पेपर देने वाले लड़के बदल जाते हैं। अगर आप स्ट्रेटजी के साथ पढ़ोगे तो 90% आएगा और परसेंट ही आपका सत्य है, क्योंकि परसेंट आएगा तभी आपको सब जानेंगे, अन्यथा नहीं जानेंगे, क्योंकि परसेंटेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आपको यह साल मिला हुआ है, परसेंटेज अधिक से अधिक लाइए, बाकी तैयारी आप तो भविष्य में कर लेंगे। तो ध्यानपूर्वक पढ़िए, हार्ड स्टडी के बजाय स्मार्ट स्टडी पर विशेष ध्यान दीजिए। आपको हम स्मार्ट स्टडी करा रहे हैं। चलिए क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेरह है, सारणिक का प्रयोग करते हुए एक यह आपका 3.1 और 9.1 से जाने वाली रेखा का समीकरण याद करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है, सारणिक ये दिया है, इसके प्रथम पंक्ति, ये सारणिक जो डेल्टा दिया है इसके प्रथम पंक्ति के अवयवों का उपसारणिक और साथ साथ में सहगुणनखंड याद करना है। यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं, आप इसे याद कर सकते हैं, ज्ञात किस तरह से किया जाता है आपको मालूम होगा, आपको सिलेबस में है। ठीक है, देखिए सेकंड है तेरह का, तीसरे स्तंभ का प्रयोग करते हुए इस सारणिक, ये जो डेल्टा है आपका, इस सारणिक का मान ज्ञात करना है। किसके, तीसरे स्तंभ का यूज करते हुए। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि ये एक आपका आव्यूह है, इस आव्यूह का A D J adjoint of A निकालना है। आपको एडवांस ऑफ ए निकालने आता होगा, आप इसे निकाल लीजिएगा। अगर समझ में नहीं आ रहा है क्वेश्चन तो आप प्लेलिस्ट में जाकर हमसे जो है, जो हम इस पूरे चैप्टर को पढ़ाया गया है हमारे द्वारा, उसे आप देख सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से आपको वहाँ पे सारणिक का चैप्टर पढ़ाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपके सामने। क्या सिक्सटीन, ये आपका एक त्रिभुज है, एक यह आपका क्या है, एक जो है एक सारणिक है। इस सारणिक को सत्यापित करना है कि adjoint of A into A is equal to mod of A into A, यहाँ पर ए इनवर्स का वैल्यू ज्ञात करना है। ये आपका सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि एक यहाँ पर एक आव्यूह है, आव्यूह ए, या नहीं सॉरी, एक यहाँ पर एक आव्यूह ए है और एक दूसरा आपका आव्यूह बी है। इन दोनों को सत्यापित करना है कि यहाँ पर देखिए क्या सत्यापित करना है आपको, A B inverse is equal to B inverse A inverse, ये आपको इसे प्रूफ करना है। एट्टीन नंबर क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि ये आपका जो डिटर्मिनेंट है, सारणिक है, यह व्युत्क्रमणीय, सॉरी यह आपका एक आव्यूह है, मैट्रिक्स है, यह व्युत्क्रमणीय मैट्रिक्स है, यानी व्युत्क्रमणीय मैट्रिक्स है, यानी इसका ए इनवर्स निकाला जा सकता है। किस प्रकार से प्रूफ करते हैं आपको मालूम है, मॉड ऑफ ए जीरो नहीं आना चाहिए, इसे आप देख लीजिएगा ना। एट्टीन नंबर क्वेश्चन है ये आपके लिए। देखिए नाइनटीन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है जो कि महत्वपूर्ण है इस वर्ष के लिए। देखिए स्टूडेंट यहाँ पर हम आपको क्वेश्चन देने का काम कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन आपको मिल जाएगा तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे। अगर जिसको क्वेश्चन सॉल्व नहीं आ रहा है वो आपको प्लेलिस्ट में जाके जो हम जहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं वहाँ से देख लीजिएगा। देखिए क्या है यहाँ पे, व्युत्क्रम आव्यूह का अस्तित्व में हो तो ज्ञात कीजिए। अगर इसका व्युत्क्रम आव्यूह अगर अस्तित्व में है तो व्युत्क्रम आव्यूह आपको इसे याद करना है। 18 नंबर क्वेश्चन हो गया। 19 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देखिए ए का वैल्यू दिया है, आपको ये दर्शाना है कि A square minus five A plus seven I is equal to zero, ये आपको दर्शाना है। साथ साथ में इसकी सहायता से आपको ए इनवर्स का मान ज्ञात करना है। काफ़ी एनालाइज करके, काफ़ी अनुभव के बाद, एक्सपीरियंस के साथ आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है। स्टूडेंट इसे सॉल्व कर लीजिएगा, आपका 90% आ जाएगा। अगर नहीं सॉल्व करोगे तो आप पछताओगे, इसे ध्यान रखिएगा इस बात को। लास्ट क्वेश्चन है आज का, 20 क्वेश्चन है कि two x plus y plus z is equal to one, x minus two y minus three z is equal to one और three x plus two y plus four z is equal to five. इसे समीकरण को सॉल्व करना आव्यूह विधि से, इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लीजिएगा। इस प्रकार से पूरे 20 क्वेश्चन आपको मिले हैं यहाँ पे, क्योंकि 10 क्वेश्चन आपको पहले दिया जा चुका है, आपको त्रिकोणमिति फलन का भी क्वेश्चन दिया जा चुका है 20 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन आपको मैट्रिक्स का दिया गया है, 20 क्वेश्चन आपका सारणी के दिया गया है। इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से लगा कर जाइएगा स्टूडेंट, काफ़ी हेल्प होगा इस साल 2021 के एग्जाम में। तो चलिए स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।